जहिन पेस नमस्का, सुप्रिंस बड़ी खबर, बोईंग का इगल 2 फाइट और जेट, इंडियान आरफोस कंटाक्ट की दोर में सामिल हो सकता है, जियां जिसे हमें पता है कि भारत्यों बायोशना जो बैसिक बाजार ग्लोबाल मार्केट से 114-114 मोल्टिरोल कॉम्बैक्ट आरकाप्स MRCF राप कर रही है, जो USA बोईंग को परिंग वारा डेवलाट और मानुफक्चर हाइली कापबोल F-15EX इगल 2 खरीदने का विकल पसंद कर सकत है, जिया, धन रखे इगल दुनिया का सबसे तेज म्याक 2.5 या 1.100 किलो मुटर पर हर प्रतिघंटे स्पीड और Most Heavily Armed करीब 13.6 टन या 300,000 पाउंड का पेलोर फाइटर है, जिसमा सबसे लॉंग रेंज स्ट्राइक रेंज करीब 1200 नॉटिकल माईल या 2212 किलो मुटर है, सबसे बड़ी बात F-15 इगल फाइटर ने अब तोक बिना एक भी नुक्षान झेले एर टू एर कॉमबेक में 104 किल्स की है, मतलब होत्याय की है, 104 फाइटर को मार गिराया है, इंडा नारफोस के MRCA टेंडर के लिए बोईंग ने भारत के साथ A-15 विक्रिपोर तर्चा करने के लिए USA गोबर्मेंट से मेंडाटोरी लाइसेंस प्राप्त किये हैं, पहले से भी इंडा नाभी के लिए बोईंग ने अपने F-18 सुपर होनेट का पेस कोस किया है, और अब ऐसा लगता है कि 2019 में सुरू किये गए नए टेंडर में दो और बड़े टू इनिजिन फाइटर्स में से कॉम्पिटिंग होने की संभा बनाए हैं, जी हाँ, जैसे F-15EX इगल 2 और रोस्याने सु, 35 फाइटर, जी हाँ, इसमें बोईंग के मुश्किल बिकल्प का सामना करना पड़ता है कि MRCA टेंडर में कौन सा फाइटर पेस कोस किया जाए, इगल 2 या F-18 सुपर होनेट, जी हाँ, लेकिन कॉम्पिनी के बरिष्ट अधिकर ने कहा है कि F-15EX की पेस कोस क MRCA मोल्टिरोल कोमबैट आयरकाफ्स टेंडर से बाहर करता हलाकी बोईंग को भारत्यों नुशना के 57 TDBF टूइन इंजिन डेक बेस्ट फाइटर्स के टेंडर के लिए सुपर होनेट की अपनी पेस कोस पर पुरा भरोसा है, हलाकी नभी में दूसरे इंडिजनस आयरकाफ् और अनीची तताके 57 TDBF को खरीदने के लिए देख रही है, लेकिन फ्रेंज दो दिन पहले है के रिपोट आया था जिसमें हमारे भारत्यों नुशना का अपने तिसरे आयरकाफ्ट करियों और देश के लिए इंडिजनस आयरकाफ्ट करियों और IAC2 को लाने के लिए तयार हो रहा है और मॉल्टिरोल कोंपेक्ट अयरकाफ्ट MRCA टेंडर के स्पेसिविकेशन्स अभी तक सामने नहीं आया है, इसलिए बोईंग इस बार में अनिची ती है कि क्या F-15 इगल टू या सुपरोर्नेट भारत्यों बारशना के लिए इंडिन आयरफोस के लिए बहतर है कि भारत को अपने 63 राफाइल्स के साथ अपने फोर्स स्ट्रक्चर पर फिर से विचार करना चाहिए यदि अंतर हाई पुपमांस के एंड में है तो F-15 इगल टू ये दोर में फिड हो सकता है